आज के ये 78 कार्ड्स ऑफ विजडम ये शो करेंगे कि आप एक्चुअली अपने लाइफ में स्टक क्यों फील कर रहे हैं। आप जो हैं मेहनत कर रहे हैं, सब कुछ है, लेकिन देन जस्टिस क्यों नहीं मिल पा रहा है? और साथ में कौन से देवी की आराधना जो है आपकी तरफ का आशीर्वाद आपको लाएगी, इसकी भी reading आएगी। तो why you are feeling stuck and the deity's blessing, आज का vlog जरूर देखिए।
Welcome and welcome back to your channel Loveandlightwithmala.
आज की reading बहुत ज़्यादा लोगों के लिए हेल्पफुल होने वाली है that why are you feeling stuck actually and what deity, what god और goddesses is blessing you in your coming time. ये जो है timelessreading होगी और आप लोग टाइप करेंगे I am blessed, I am blessed करके जो पाइल के साथ कनेक्ट कर रहे हैं और जो डेटी का जो ब्लेसिंग आया है उनका नाम लिखकर इस reading की एनर्जीज को क्लेम करेंगे। और टाइम स्टैम्प जो है पिन कमेंट में रहेगा, आप लोग सीधा जाकर भी इंजॉय कर सकते हैं, या जैसे भी आप अगर अपनी फैमिली के लिए ले रहे हैं, हस्बैंड के लिए, बच्चों के लिए, जिस तरीके से हो, तीन पाइल रहेंगी, तीन पाइलों को आप देख सकते
So now you can see that there are three piles in front of you, pile 1, pile 2, pile 3. Connect kariye. Again the same procedure, deep breathing, close your eyes, think about that you are going to get the answer that why you are feeling stuck. इसको visualize करते हुए आंखें खोलकर जिस पर आपकी पहली नज़र या जो पाइल आपको खींच रहा है उसकी तरफ आप ड्रॉन हो रही हैं या हो रहे हैं, बस that is your answer. Okay, so pile 1, pile 2, pile 3। हर एक पाइल में जो है देयर आर 2 कार्ड्स, दो कार्ड्स में जो है आपकी गाइडेंस आएगी प्लस जो डेटी का आशीर्वाद या आपको पूछना है उनको। तो चलिए सबसे पहले पाइल 1 में आ जाते हैं। तो आ गए हैं हम अपने पाइल 1 में। कनेक्ट, जिन्होंने पाइल 1 के साथ इंट्यूटिवली कनेक्ट किया है, आप लोग लिखेंगे पाइल 1 I am blessed और देख लेंगे कि इसमें जो डेटी है उनका नाम जरूर लिखेंगे। तो चलिए आपके सामने ही कार्ड्स ओपन हो रही हैं। 4 ऑफ सॉर्ड्स, द चैरियट और डेटी है श्री विष्णु। तो श्री विष्णु की भी blessings. Wow, what a beautiful card, बहुत सुंदर। तो अब चलिए डिटेल गाइडेंस ले लेते हैं। Pile 1, why are you feeling stuck? First of all, you have been too harsh with your energies and now the tarot energy is telling कि आप जिस चीज़ के लिए बार-बार सोच रहे हैं, प्रयत्न कर रहे हैं, कहीं ना कहीं this time you should let it go. थोड़ा सा अपने को ब्रेक दीजिए, you really deserve a break. Energies हैं बहुत ज़्यादा लो और एक्सपेक्टेशंस के बोझ तले और वेटिंग्स के बोझ तले जो है
आप इस एनर्जी के साथ इस वाइब्रेंसी को अगर एक्सपेक्ट कर रहे हैं, then you are delaying your own manifestations. So कहीं ना कहीं take a break, give it a, let it, let go करिए, गिव इट अ ब्रेक। जो चीज़ें आपको पसंद हैं उससे अपने की, अपने अंदर की वाइब्रेंसी को तलाश करिए and then you are all set to go. And one more thing, what my channelized energies are saying, please take care of your root chakra. Root chakra की वजह से भी जो है चीज़ें आपके पास या तो डिलेज हो रही हैं या ब्लॉकेजेस आ रहा है। मूल आधार का जो वीडियो है मैं यहाँ पे सजेस्टेड वीडियो है यहाँ पे भी दे दूंगी और इस एंड में, अ, वीडियो के अंत में भी रहेगा। देखकर सेव कर लीजिए और रूट चक्रा पर काम करेंगे और फिर आप बताएंगे कि Mala ma'am vibrancy is all within me. So after coming Four of Swords, here is the second reason why you are stuck, that is the Chariot. It shows that you have been overthinking, over worrying about something which is diverting your focus from going ahead. आगे बढ़ते बढ़ते अगर आप बीच में अपने पर्सनल कारणों की वजह से कुछ ओवरथिंक कर रहे हैं, देन आप अपना फोकस खोते हैं, आगे बढ़ने के ग्रोथ का जो टेम्पो है वो रुक जाता है। ये आपका मेन कारण है कि आपके लाइफ में बैलेंस नहीं हो पा रहा है और कोई ना कोई पुरानी चीज़ों को लेकर आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंक कर रहे हैं। That is why there is a stuckness and there are delays. Okay, और अब श्री हरि विष्णु की कृपा जो है आप पर बरसेगी। जो भी रिचुअल्स हैं, जो पूजा पाठ है, थोड़ा सा और करिए। और मेरे चैनल में मैंने दिया था 16 बृहस्पतिवार के व्रत के कैसे करना है विधि एंड ऑल। सो 16 बृहस्पति का विधि का मेरा जो वीडियो है, universe has your back is the playlist, वहां जाकर आप देख सकते हैं, उसको भी कर सकते हैं जो करना चाहे, वो भी बहुत कामगार एक you know 16 बृहस्पतिवार का व्रत रुके हुए कामों को बहुत अच्छे से पूरा, पूरा करता है। मेरी तो उसमें बहुत आस्था है। इवन मैं आपको बताऊं, अभी भी मेरे 16 बृहस्पतिवार के व्रत चल रहे हैं। तो श्री हरि विष्णु की कृपा पाइए, रिचुअल्स पूजा करिए और बस हियर इज पाइल 1। अब आ जाते हैं पाइल 2। पाइल 2 के साथ कनेक्ट किया है, आप लिखेंगे पाइल 2 आई एम ब्लेस्ड और जो डेटी है उनका नाम। तो सबसे पहले कार्ड्स आपके सामने ही होगा, 3 of swords open up and then the next card is 4 of cups. Why you are feeling stuck? Because of 3 of swords, 4 of cups और जो डेटी है, वाओ, काली माँ, काली माँ की साधना करिए, वाओ। तो चलिए देख लेते हैं। The first reason is why you are feeling stuck, because there is a heartache, disappointment, cheat, Negativity, differences of opinion and lot of misunderstanding between the couples और the relationship. आपके फैमिली मेंबर्स से या फिर आपके कपल में आप लोगों का जो डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन है, आर्ग्यूमेंट है, खटर पटर है, that is the main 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 thing why you are feeling stuck. Second जो आप फील स्टक कर रहे हैं, that is why, why it is because you are overthinking about the sadness और the things what are you know you are feeling और जो कि हो चुकी हैं, और इस ओवर थिंकिंग के चक्कर में आप क्या कर रहे हैं, जो न्यू ब्लेसिंग्स हैं, जो यूनिवर्स आपको साइंस दे रहा है, आपकी उसमें नज़र ही नहीं पड़ रही है। आप उसको बिल्कुल कंप्लीटली इग्नोर कर रहे हैं, आप अपने दुख और मायूसी में डूबे हुए हैं। This is another main reason pile 2 why you are feeling stuck. आपको तो देखना है ना अपॉर्चुनिटीज। अगर आप अपने स्टकनेस और अपने, अ, ब्लेम गेम और, अ, अपने डिसअपॉइंटमेंट्स, फेलियर्स को लेके क्रिप करते रहेंगे तो आप आगे कैसे बढ़ेंगे? तो ये दोनों पाइल 2 आप लोगों के लिए रीजन है। और माँ काली की पूजा करिए, माँ काली को प्रे करिए। The next card because of Ace of Pentacles and then Ardhanarishwar. Wow, Shiv Uma. चलिए अब देख लेते हैं two reasons why are you feeling stuck. First is you are in stress, overwhelming, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, जितना आप डील कर सकें उससे ज़्यादा मेंटल केओस, और आप लोगों के, आपके आसपास के क्लोज्ड वंस, आपके रिलेटिव्स हो सकते हैं, नोन पीपल हो सकते हैं, जॉब के you know को वर्कर्स हो सकते हैं, they are creating a lot of stress and disturbance in your mind. Mental chaos और टेंशन जो है आपको अच्छे से फोकस या आगे बढ़ने की एक जो है एंथू वाइब्रेंसी, एक्साइटमेंट ये तो नहीं दे रहा है, बल्कि आप इन सब चीज़ों में झूल रहे हो, जूझे, जूझ रहे हो, स्ट्रगल कर रहे हो। This is the main reason why you are feeling stuck. And second is Ace of Pentacles, जो कि आपका स्टकनेस का सेकेंड थिंग है, that is आपके पैसे कहीं फंसे हुए हैं या जहां से आपको पैसों की हाइक की उम्मीद है वो नहीं हो रहा है। सो पैसों को लेकर चिंता जो है आपकी एक और स्टकनेस का रियल रीजन है, इसको सॉर्ट आउट करिए। एंड पाइल 3, अ, जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, आपको तो इसको लेके स्टक फील करना ही नहीं चाहिए। मैं तो वेल्थ को लेके आप मेरे शॉर्ट्स में जाइए, प्लेलिस्ट that is shorts, उसको दबाइए, आपके पास एंडलेस मैं देती रहती हूँ। चाहे आप मेरा सिखाया हुआ मनी ऑयल देखिए, मनी पाउडर देखिए, मनी कैंडल देखिए, सिनेमन के ना भी हो तो मैंने आपको 20 से 30 उपाय बताए हैं, आप करते रहिए। मेरे मनी मैनिफेस्टेशन जो affirmations हैं वो इतने पावरफुल हैं, कितनी सक्सेस स्टोरीज हैं, करिए। ये तो बिल्कुल आपका स्टकनेस होना ही नहीं चाहिए। ओके, अब आ जाते हैं डेटी अर्धनारीश्वर जो है, आपने इनको पूजा करनी है, इनकी ब्लेसिंग्स लेनी है। ओके, सो इस तरीके से पाइल 1, पाइल 2 और पाइल 3 की रीडिंग्स होती हैं खत्म। और I hope you will resonate, और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये जो सीक्रेट मैनिफेस्टेशन की जो यूनिवर्स की गाइडेंस कार्ड है, I tell you this is so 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 powerful. आप इसकी reading यूट्यूब वीडियो में चाहते हैं कि नहीं, मुझे कमेंट करके बताइएगा। If I get more than 50 comments for yes कि हम चाहते हैं, मैं ज़रूर से इसकी जो है रीडिंग्स आप तक लेकर आऊँगी। तो चलिए अब चलती हूँ, लेती हूँ विदा। आई होप आप लोगों ने रेजोनेट किया है। इन डेटीज की पूजा ज़रूर करिएगा। तो जाने से पहले फिर वही बात, पहले अपने लाइफ में लव एंड लाइट बिखेरिए, फिर दूसरों के लाइफ में। Till then tata, bye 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 bye, Loveandlightwithmala. खुश रहिए।